हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं नियो वर्ल्ड यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज का ये वीडियो काफी जबरदस्त होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए रेलवे टीसी, टिकट कलेक्टर और गुड गार्ड्स की वैकेंसी की अपडेट लेकर आया हूं। साथ ही साथ आपके लिए दो नए नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं रेलवे की तरफ से। तो आज की इस वीडियो में तीन वैकेंसी की अपडेट है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। तो दोस्तों, इस वैकेंसी के लिए सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, कौन कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, आवेदन कब से कब तक चलेंगे, सारी डिटेल्स में आपको जानकारी मिलेगी। बस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, आप सभी से शिकायत भी रहती है, आप वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते, तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा क्योंकि लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम इसी प्रकार आपके लिए सरकारी नौकरी की जानकारी सबसे पहले लेकर आते हैं, चाहे वो राज्य सरकार की भर्ती हो चाहे वो केंद्र सरकार की, सबसे पहले आपको अपडेट देने की पूरी कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, लास्ट तक देखिएगा। आज का ये वीडियो काफी जबरदस्त होने वाला है। और दोस्तों, अगर आप चाहते हैं रोजाना आपको इसी प्रकार सरकारी नौकरी की जानकारी सबसे पहले मिले तो आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे लाल बटन को दबाएं, साथ ही साथ घंटी का बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाली वैकेंसीज की अपडेट आपको इस घंटी के बेल आइकन पर दबाने पर ही मिलेगी। तो बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में जो कि निकाली जा रही है रेलवे की तरफ से। 2021 की तीन नई बड़ी भर्तियां आ चुकी है और स्पेशली आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी यह है क्योंकि रेलवे ने टीसी और गुड गार्ड्स की भर्ती की अपडेट भी जारी कर दी है। मार्च में आपके आवेदन भी शुरू हो रहे हैं। जी हां दोस्तों, 2021 मार्च में आपको रेलवे टीसी और गुड गार्ड्स की वैकेंसी देखने को मिल रही है, आवेदन शुरू हो रहे हैं जल्द ही। तो हम आपको बताएंगे इस वैकेंसी की पूरी जानकारी, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और साथ ही साथ आपको बता दें, दो नए नोटिफिकेशन जो जारी किए गए हैं उनमें आपकी कोई भी एग्जाम नहीं हो रही है, सीधी भर्ती के तहत आप जो है सिलेक्शन पा सकते हैं। सैलरी आपको मिल रही है फोर्टी थाउजेंड प्लस आपको पर मंथ सैलरी मिलेगी, जो कि काफी जबरदस्त और शानदार सैलरी है। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल। जी हां दोस्तों, भारत में किसी भी राज्य में आप रहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे राजस्थान, गुजरात, यूपी, पंजाब, हरियाणा, कर्नाटक, केरल, किसी भी स्टेट में आप रहते हैं तो आप अप्लाई जरूर कीजिएगा। आपको लेकर चलते हैं सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर, बाकी की जानकारी आपको वहीं देंगे। तो दोस्तों, अगर आप दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं, ग्रेजुएट पास हैं, या फिर अगर आप आईटीआई डिप्लोमा डिग्री पास हैं तो आप सभी के लिए बम्पर भर्तियां आ चुकी है। लगभग डेढ़ से दो लाख बम्पर भर्तियां आ चुकी हैं। उन सभी की जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर। और इन सभी वैकेंसीज की जानकारी भी आप हमारी वेबसाइट पर ले सकते हैं। तो गूगल में सर्च करें tips viral buzz dot X Y Z. जैसे ही आप tips viral buzz dot X Y Z को गूगल में सर्च करेंगे, आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको एक एक करके तीनों वैकेंसी की जानकारी देता हूं। तो यहां पर हम बात करेंगे नंबर वन वैकेंसी की, जो कि निकाली जा रही है वेस्टर्न वेस्ट सेंट्रल रेलवे की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, वेस्ट सेंट्रल रेलवे की तरफ से वैकेंसीज है। यहां पर आप देख सकते हैं welder, turner, fitter, electrician, stenographer, stenographer Hindi और अंग्रेजी, और यहां पर इंस्पेक्टर की है, कंप्यूटर ऑपरेटर की है, मैकेनिस्ट की है, और भी यहां पर अदर वैकेंसीज देखने को मिल रही है। टोटल वैकेंसी यहां पर पांच सौ इकसठ है। आवेदन ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं। रेलवे की जॉब है और दोस्तों यहां पर आपकी कोई भी एग्जाम नहीं हो रही है, केवल आपका इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होगा। ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल। वहीं एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए एक सौ सत्तर रुपए है और एससी, एसटी, पीएच और फीमेल के लिए सत्तर रुपए है। पेमेंट जो है आप ऑनलाइन कर सकते हैं किसी भी माध्यम से। वहीं एज लिमिट जो है पंद्रह से चौबीस साल अगर आपकी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आयु सीमा में छूट रखते हैं रिजर्व कैंडिडेट्स को। एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहां पर दसवीं क्लास पास और आईटीआई पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखेगा, हम आपको बताएंगे थर्ड नंबर की वैकेंसी जो कि रेलवे टीसी की भर्ती है। तो सेकंड नंबर की जो वैकेंसी है वो है बनारस लोकोमोटिव वर्क्स की तरफ से जारी कर दी गई है रेलवे की तरफ से, जो कि दसवीं पास कैंडिडेट्स के लिए नॉन आईटीआई की पोस्ट है और आईटीआई पास कैंडिडेट्स के लिए आईटीआई की पोस्ट है, जो कि आप देखते हैं लगभग आप देखते हैं तीन सौ चौहत्तर पद यहां पर जारी कर दिए गए हैं। यहां पर सारी ब्रांचेस, सारी ट्रेड मेंशन कर रखी है, कौन कौन सी ट्रेड के लिए वैकेंसीज है। टोटल वैकेंसी तीन सौ चौहत्तर है। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन ही करना होगा। सारी ट्रेड यहां पर दे रखी है। दोस्तों अगर आप दसवीं पास हैं और अगर आप नॉन आईटीआई के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट अप्लाई कर सकते हैं। यहां पर आपको आईटीआई की जरूरत नहीं है, तो आप नॉन आईटीआई पोस्ट के लिए दसवीं बेसिस पे अप्लाई कर सकते हैं। वहीं आईटीआई पोस्ट के लिए आईटीआई अनिवार्य है। ठीक है, तीन सौ चौहत्तर पोस्ट है। आवेदन ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं। यहां पर आपकी ना एग्जाम हो रही है ना ही कोई आपका इंटरव्यू हो रहा है, केवल मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन है। ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल। वहीं एज लिमिट जो है पंद्रह से चौबीस साल है और आयु सीमा में छूट लग है रिजर्व कैंडिडेट्स को। एप्लीकेशन फीस जो है यहां पर ऑल अदर कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपए है और एससी, एसटी और पीएच कैंडिडेट्स के लिए और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए बिल्कुल फ्री है। पेमेंट आप जो है ऑनलाइन करा सकते हैं किसी भी माध्यम से। वहीं यहां पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन दसवीं पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप दसवीं के साथ आईटीआई हैं तो आईटीआई पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इन वैकेंसी की जो आवेदन है शुरू हो चुके हैं। फर्स्ट नंबर की वैकेंसी की लास्ट डेट है सत्ताईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस। वहीं सेकंड नंबर की जो वैकेंसी है उसकी पंद्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस लास्ट डेट है। अब बात करते हैं फाइनली दोस्तों रेलवे टीसी की बम्पर भर्ती की। जैसा कि आप देख सकते हैं इंडियन रेलवे द्वारा यहां पर फाइनली अपडेट जारी हो चुका है रेलवे टिकट कलेक्टर और गुड गार्ड्स की वैकेंसी की, जो कि ग्रुप सी की वैकेंसीज है। टोटल वैकेंसी चार हजार है और यहां पर आप देखते हैं टिकट कलेक्टर टीसी की तीन हजार पद हैं, वहीं गुड गार्ड्स के एक हजार पद हैं। आवेदन केवल आपको दोस्तों ऑनलाइन ही करना होगा। ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। वहीं सैलरी यहां पर इक्कीस हजार सात सौ से इक्यासी हजार रुपए तक आपको सैलरी मिलेगी और सिलेक्शन प्रोसेस में यहां पर आपकी चार स्टेप है, जिसमें आपके सीबीटी टेस्ट होंगे, उसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, उसके बाद मेडिकल टेस्ट, उसके बाद फाइनली आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। और इस वैकेंसी के लिए जो ऑलमोस्ट आपकी एज लिमिट होगी वो होगी आपकी अठारह से तीस साल और आयु सीमा में छूट अलग से होगी। ठीक है, वहीं एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है ट्वेल्थ और any graduate pass candidates apply कर पाएंगे। दोस्तों आपको फाइनली अपडेट बता देते हैं क्योंकि railway में 3000 टीसी 1000 गार्ड्स की भर्ती होने जा रही है, जो कि आप फाइनली अपडेट देख सकते हैं। यहां पर railway के जो मंत्री हैं उन्होंने यहां पर अपडेट जारी कर दिया है और railway की यहां पर 3000 पद होंगे और वहीं 1000 पद जो है गार्ड्स के होंगे। तो दोस्तों अपडेट आ चुकी है और यहां पर साफ साफ बताया जा रहा है कि मार्च में इन पदों के लिए भर्ती की जाएगी। तो मार्च में इनके लिए आवेदन शुरू हो रहे हैं, तो मार्च में इनके लिए आप आवेदन कर सकेंगे। जल्द से जल्द इसके मार्च में आवेदन शुरू हो रहे हैं, कुछ ही दिनों में इसके आवेदन शुरू होने वाले हैं। तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हम आपको जैसे ही आवेदन शुरू होंगे अब सबसे पहले अपडेट कर देंगे और आपको बताएंगे कैसे आपको अप्लाई करना है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। वीडियो के नीचे इस लाल बटन को जरूर दबा दें, साथ ही साथ इस घंटी के बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।